आज हम आपको महाभारत से जुड़ी एक घटना बताते हैं जिसमें पांचो पांडवों ने अपने मृत पिता पांडू का मांस खाया था उन्होंने ऐसा क्यूं किया ये जानने के लिए पहले हमें पांडवों के जनम के बारे में जानना पड़ेगा पांडू के पांच पुत्र युधिष्ठर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव थे इनमें से युधिष्ठर, भीम और अर्जुन की माता कुंती तथा नकुल और सहदेव की माता मादरी थी पांडु इन पांचों पुत्रों के पिता तो थे पर इनका जनम पांडु के वीरी तथा संभोग से नहीं हुआ था क्योंकि पांडु को श्राथा कि जैसे ही वो संभोग करेगा उसकी मृत्य हो जाएगी इसलिए पांडु के आग्रह पर ये पुत्र कुंती और मादुरी ने भगवान का आहवान करके प्राप किये थे जब पांडु के मृत्य हुई तो उसके मृत्य शरीर का मांस पांचों भायों ने मिलबाउच कर खाया था उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि स्वयम पांडु की ऐसी इच्छा थी क्योंकि उसके पुत्र उसके वीरे से पैदा नहीं हुए थे इसलिए पांडु का ग्यान कौशल उसके बच्चों में नहीं आपाया था इसलिए उसने अपनी मृत्यो पूर्व ऐसा वर्दान मांगा था कि उसकी मृत्यो के पश्चाद उसके शरीर का मांस मिल बांच कर खा ले ताकि उसका ज्यान बच्चों में स्थानां तरित हो जाए पांडवो द्वारा पिता का मांस खाने के संबंद में दो मांन्यता प्रचलित है प्रथम मांन्यता के अनुसार मांस तो पांचों भायों ने खाया था पर सबसे ज्यादा हिस्सा सहदेव ने खाया था जबकि एक अनिमान्यता के अनुसार सिर्फ सहदेव ने पिता के इच्छा का पालन करते हुए, उनके मस्तिश्क के तीन हिस्से खाए। पहले टुकडे को खाते ही सहदेव को इतिहास का ग्यान हुआ, दूसरी टुकडे को खाने पे बर्तमान का और तीसरी टुकडे को खाते ह यहीं कारण्ट था कि सहदेव पांचों भायों में सबसे अधिक ज्यानी था और इसे उसे भविशे में होने वाले घटनाओं को देखने की शक्ति मिल गई थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेर जरूर करें।